मैं आप तमाम हजरास से पूछना चाहूँगा और मैरा साथ दीजिएगा आप में से कितने लोग नीज़ पेपर या नीज़ चैनल देखते हैं या पढ़ते हैं आपना हाथ उपर करिएगा बागी लोग नहीं देखते हैं माशाला मैं उमीद करता हूँ सभी लोग देखते होंगे और नहीं भी जो देखते होंगे तो देखने वालों से सुन लेते होंगे मेरा दूसरा सवाल है आपसे जरा साथ दीजिएगा आप लोगों मेंसे कितने लोग मलाला यूसुफ जई को जानते हैं माशाआलला मलाला यूसुफ जई को जानते हैं जानते होंगे जो लोग मीडिया से अवेर हैं अच्छा मेरा तूसरा सवाल आप लोगों में से कितने लोग मर्वा अल्शर्बिनी को जानते हैं 100% लोग कोई नहीं जानता होगा मर्वा अल्शर्बिनी को कितने लोग जानते हैं यह मीडिया मैं भी आपके सामने बताऊंगा क्यूं नहीं जानते हैं आप लोग यह मीडिया मलाला यूसुफ जई पाकिस्तान की रहने वाली थी और तहरी के तालिबान पाकिस्तान जो कई रिपोर्ट्स हमने पड़ी उसमें ये भी कहा जाता है कि तहरी के तालिबान पाकिस्तान सी आईये स्पॉंसर्ड है मैं उन मसले पर नहीं जाना चाहता तहरी के तालिबान पाकिस्तान उसके हमला करता है और इसे दो गोलियां लगती है एक गले के अंदर और एक सर के अंदर लेकिन इंटरनेट के उपर काफी सवाल उठाए गए कि गले के अंदर जो गोली लगी थी सर के अंदर जो गोली लगी थी वो कहा गया बोगेर बहुत सारे फोटोज आए मैं उन मतेल में नहीं जाना चाहता है लेकिन मीडिया में क्या किया 9 अक्तूबर 2012 को इसको गोली लगती है और पूरे नेशनल लेवल, इंटरनेशनल लेवल के मीडिया में ये कहराम मत जाता है कि मुसल्मान देशिदगर्द होते हैं मुसल्मान औरतों की तालिम के खिलाफ है क्योंके 15 साई की एक बच्ची जो अपने स्कूल से घर की तरफ आ रही थी बस के अंदर उसको गोली मारी गई जिसके दो गोली लगी और यूएन ओ, यूनाइटेड नेशन जो लाखों औरतों को रेट किया जा रहा है एराक के अंदर हजार औरतों को सीरिया के अंदर रेट किया जाए है ते तमाम चीजों को सामने तो अपनी आँखे बंड की हुई है लेकिन वही यून नो एक ऐलान करती है कि 10 नवंबर 2012 के दिन वो ऐलान करती है और I'm sure कि बहुत कम लोग जानते होंगे और आप लोगों में जो किसी ने फिंगर रेज नहीं किया मरवाल सर्बिनी 31 साल की खातून जो जर्मनी में रहती थी इजिप्त की रहने वाली थी मिसर की रहने वाली थी लेकिन जर्मनी में आ गई थी वो एक फार्मसिफ थी पड़ी लिगी खातून थी वो 21 अगस के दिन अपनी बेटी को लेकर एक प्लेग्राउन में जाती है अपने बच्चों को खिलाने के लिए अपने बच्चों को खिलाने के लिए वहीं पे एक और शक्स जिसका नाम अलेक्स था वो अपनी भांजी को लेकर जाता है वो भी अपनी भांजी को खिलाना चाता है और अगसे हमारे वह होता भी हम देखते भी हैं कि जब एक ही ग्राउन हो एक ही चीज खेलने की हो तो बच्चे आपस में लड़ जाते हैं यही हल वहाँ पे हुआ जर्मानी के अंदर वो प्लेग्राउंड के अंदर पॉब्लिक प्लेग्राउंड में एलेक्स की भांजी और मर्वा अजशर्विनी की बेटी दोनों के बीज में जगड़े होते हैं और जो बड़े समझदार लोग होते हैं वो इन बातों में नहीं पढ़ते लेकिन एलेक्स था उसने चुके मर्वा अजशर्विनी मुसल्मान थी उसने बागएदा इसलामी तोर पे हिजाब भी लिया हुआ था तो एलेक्स ने मर्वा अजशर्विनी को पुलिस को टेलिफॉन लगाती है और यहां पर यह प्रॉब्लम्स हैं और आकि आप पुलिस आती है मामला रख़दफ़ा होता है और एलेक्स के खिलाफ विमेन अब्यूस वरबल अब्यूस का केस बनता है और एलेक्स को पैनल्टी लगती है कि तुम्हें इतना पाउंट देना होगा वो देने से इंकार कर देता है देने से इंकार कर देने के बाद दूसरी बार फिर केस की सुनवाई होती है फिर वो देने से इंकार कर देता है और मामला एक जुलाई 2009 को पहुंसता है जहां पर final hearing हो रही थी मर्वा अल्शरविनी कोर्ड में मौजूद थी उसका बेटा उसका हस्बंड यह लोग भी वहाँ पे मौजूद थे और सामने Alex भी मौजूद था Alex के वकील मर्वा अल्शरविनी के वकील भी उस कोर्ड में मौजूद थे और तीन जज़ वही पे थे होता यह है कि आपस में बैसे होती है मैं हमें सारी बातें नहीं बताना चाता फिर यह होती है कि कोर्ट की रिसस हो जाती है और मरवा अलशर्बीनी हो चाती है कि अपना वापस नहीं आना चाती मुझे यहाँ पर इनसाफ बहुत देर में मिलेगा मैं यह केस को रफा रफा करना चाती है और वो इसी नियत से कोर्ट के दरवाजे के बाहर आती है इतने में एलेक्स 18 सेंटी मिटर का विकी बीडिया की रिपोर्ट है कि 18 सेंटी मिटर का चाकू वो लेकर आता है और मरवा अल-शर्विनी के पेट में पंगरा घाओ करता है उसके बाद उसके हस्बंड के भी 20 वार करता है उसके हस्बंड फोरं कौमा में सला जाता है और मरवा अल-शर्विनी शहीद हो जाती है अब आप मुझे बताईए मुसल्मान, ऐसे मुसल्मान जिसको लोग कहते हैं कि ये जाहिल लोग है, ये अनपर लोग है ये औरतों को इज़त नहीं देते, ये औरतों को पढ़ाते नहीं है उनके बारे में आपने मलाला का बहुत बड़ा हल्ला किया आपको बड़े तेजीब वाले हैं आप तो मगरी बेत फिविक को पूरी दुनिया में प्षैल राना चाहते हैं आप तो अपने आप बड़ा तैजी वाला मानते हैं आप तो अपने आप बड़ा निकां मानते हैं आपकि कोउट के अंदर जहां पे सिकुरिटी भी मौझूद थी वहीं पर एक कातिल एक मासूम औरत पर वाय करता है और पूरा मीडिया खामोश है कहां वो हुएन क्यों मरवा अलसर्बिनी डे नहीं मनाती ये इनकी हिपोक्रेसी है ये दोनों वाकियात बताने से मेरा मकसद ये सिर्फ यही था एक बात को याद रखिए कि कोई भी मीडिया मुखलिस नहीं होता मीडिया आपका बॉस बन जाता है आज मीडिया के जरीए साइकोलोजिकल आपरेशन किया जाता है आप किस से महबत करें आप किस से मफर्द करें ये सारे आपके फैसले कोई नहीं करता सिवाए के मीडिया के